आपके लिए जाना बहुत जरूरी है कि करनाटक में बीजेपी या कॉंग्रेस दोनों में से किसी के लिए भी सरकार बनाना इतना जरूरी क्यों है करनातक में अपने अपनी सरकार का गढदध ज़रूरी है क्विकि क Nigeria के लिए करनातक पंजाब के बार का दूश्या सबसे बड़ा गढ़ा बीजेपी के लिहाज से मोदी राज में दक्षिन बारत में बीजेपी की पहली सरकार बनेगी अमिर्शाने का भी था कि ये दक्षिन का दर्वाजा होगा हमारे लिए और कॉंगर्स के नजरिये से 2019 में राहुल गांधी की पी-एम दावेदारी मजबूत होगी इसके जर्वे बीजेपी के नजरिये से 2019 में मोदी की अपराजे जो चबी है वो और जएदा मजबूत होगी कॉंगर्स के लिए एमपी, राजस्थान, 36 गड़ विधानसवाज चुनाथ जीतना आसान होगा और कॉंगर्स के लिहास से यूपी ए गड़बंधन में कॉंगर्स किस्थिती मजबूत हो बीजेपी के लिहास समझागा है तो एंडिया गड़बंधन में बीजेपी का विश्वास और बढ़ेगा कॉंगर्स के सरकार नहीं बनी तो यूपी ए गड़बंधन में कॉंगर्स कमजोर होगी अगर बीजेपी की सरकार नहीं बनी तो एंडिया में शिवसेना जैसे दल के तेवर जो हैं वो और तीखे हो जाएंगे और करनाटक को ही 2019 में लोक्स जबा के लिए सबसे बड़ी जीत कर रास्ता माना जा रहा है शाइज इसलिए चनादेश की राह में राहूल गांधी की 29 आर को कॉंग्रेस जो है वो छिपाने की कोशिश कर रही है मकर ये लोगतंत्र के लिए अच्छा संदेश नहीं है क्योंकि लोगतंत्र में विश्वास रखने का दावा करने वाली कॉंग्रेस लगाता चनादा के आदेश को जान बूज कर नजर अंदास कर रही है और लोगतंत्र के वज़ाए राहूल गांधी को यहां पर बचाने की कोशिश की जाने है राहूल ने पी-एम बनने का सपना देखा मगर करनाटक हार के बाद सी-एम की जंग लड़ रही है करनाटक की सियासत में जिस तरह लोग नए सी-एम का नाम और चेहरा तलाश रहे हैं उसी तरह सब की निगाहें राहूल गांधी को तलाश रही है करारी हार के बाद पार्टी अधक्ष और स्टार प्रचारक राहूल गांधी सियासी आस्मान से ऐसे गायब हो गए जैसे जेडियेस के समर्थन वाली चिट्थी में कुछ कॉंग्रिस विधायकों के दस्तखत गायब दिखे कर्नाटक की हार के बाद ऐसा लग रहा है कि राहूल कर्नाटक के सियासी नाटक वाले मंच के परदे के पीछे से दाव पेच चल रहे है हार पर ना ट्वीट नहीं कोई बयार लेकिन पूरी कॉंग्रिस पार्टी 2013 से लेकर अब तक उनकी 29 चुनावी हार पर खुद भी परदा डालने की कोशिश कर रही है और चाहती है कि हिंदुस्तान भी इस हार के जिम्मिदार को ना देख सके सारे कॉंग्रेसियों की बाहे खिल गई मैं उनको बताना चाहता हूं कि आपकी सीटे 122 ही इससे 77 करने का काम करना तक की धंता ने किया है और आपका गोर पराजे हुआ है पीजेपी विश्वास नहीं करती है लोकतंतर पे वो तोड़ जोड़ ताकत पैसा एजनसी सब इस्तमाल करती है पावर के लिए और ये भारतिये लोकतंतर के खिलाफ है दरसल ये कॉंग्रेस की हार नहीं कनाटक में सिध्धरमयय सरकार की हार नहीं बलकि कॉंग्रेस अंध्यक्ष राहुल गाधी की बहुत बड़ी हार है क्योंकि इसी हार से ठीक पहले उन्हें 2019 में पी-म की कुर्सी साफ नजर आ रही थी इसलिए पंजे के निशानवाली पार्टी के अध्यक्ष पर सवालो वाली उंगली उठना लाजमी है क्या कनाटक में जोड़तोर से राहुल का करियर बचाने की कोशिश हो रही है क्या राहुल की हार को नजर अंदास करने की कोशिश हो रही है क्या 2019 में पी-म के लिए राहुल की दावेदारी बनाने की कोशिश हो रही है कॉंग्रेस और राहुल गाधी दोनों जानते हैं कि कन्नातक में हार या जीत का मतलब क्या है अब राहुल हार चुके है इसलिए ना तो कॉंग्रेस के पास कुछ कहने के लिए है और ना ही राहुल के पास कुछ बताने के लिए जैपाल शर्मा प्रसाद भोसेकर और अमित प्रकाश के साथ बियरो रिपोर्ट जी मीडिया बेंगलूरू आपके सामने में आप देख सकते हैं कि इस बस के अंदर में तमाम MLA's, MLC's और MPRF से तमाम कारी करता जिसके की भाजबा किसी रगसी रूप से संपर्ख साथ सकते है उन सभी को इस बस के अंदर में बैठा लिया गया है और जो हमारे पास जानकारी है उसके मताबिक कुल 120 कमरे उस रिसोर्ट के अंदर में बुक कराए गए है दरसल एक तरह से सभी तरह के संपर्ख सुत्रों को काट देने की तैयारी कौंगर्स की ओर से कर ली गई है अब ये करनाका के अंदर में रिसोर्ट की राज़िती और स्टेडिंग इस तरह की राज़िती शुरू हो चुकी है आगे आने वाले तीन चार दिन काफी महतुपूर्ण होंगे ये देखना होगा कि राज़िपाल किस दल को बुलाते नियोता देते हैं और ये कहते हैं कि वो एस्मबली के अंदर में फ्लो टेस्ट पासकर है ये सब कुछ अब राज़ितीक ड्रामा यहां दो चार दिन और चलने वाला है कैमरामेन प्रमोट के साथ जैपाल शर्मा जीनियूस पैंग दो और आप को दादे जीनियूस को ख़बर ये मिल रहे है सूत्रों के हवाले से कि बीजेपी यानिक इदरब्बा को सरकार बनाने का नौक्ता दिया जा सकता है किसी की बाट जी और देशित में हम कभी नहीं चाहेंगे कि हमारे देश की जो डिमोकरसी है उसके साथ कुछ भी बुरा है हम जाहेंगे कि हमारा महाल लोक्तंतर हमेशना से इस देश का गौरब बना रहे है लेकिन शक क्यों होता है यह आप को दाते हैं सिर्फ एक मिसाली काफी है देखिए देखिए उनीस सो चियानवे में 46 सांसितों के दंपर हजडी देवे गौडा इस देश के प्रधान मंतरी बन गए थे और इते हास का पहिया कैसे घूंगा लोटा और डेमोक्रेसी पर गरेंड लगाने की कोशिश में उनी देवे गौडा के बेटे हजडी कुमार स्वामी 22 साल बाद 37 विधायकों के दंपर मुख्यमंतरी बनने का सपना देख रहे हैं सबसे छोटी पार्टी जो बन कर आई है उसका मुख्यमंतरी जरा सोची है कॉंग्रेस ये सरकार बनवा भी ले तो क्या अपना सम्मान बचा पाएगी